हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम केवल वही क्वेश्चन लेकर आए हैं जो एग्जाम में आज तक पूछे गए हैं, लेकिन करंट के क्वेश्चन हैं। यहाँ से वो क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जिनकी ज़्यादा चांस है, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा चांस है एग्जाम में आने के। और ये क्वेश्चन आज तक एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इनके आंसर बदल गए हैं, क्योंकि करंट के क्वेश्चन ये होते हैं जो बार बार चेंज होते रहते हैं। और आपके लिए हम जो भी नया क्वेश्चन बना है वो लेकर आए हैं इस वीडियो में। और दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले आप सभी के लिए एक और अच्छी जानकारी इस वीडियो में कि आप बार बार मैसेज कर रहे थे सर ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के नोट्स कंप्लीट हुए या नहीं हुए, तो भाई नोट्स आपके कंप्लीट हो गए हैं। और जिस भाई को ये नोट्स लेने हैं वो इस नंबर पर हमें पर्सनली मैसेज कर सकता है, नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस, ये बयासी है भाई, ठीक है ना। नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर आपको व्हाट्सअप करना है, यहाँ से आपको पूरी जानकारी मिलेगी। लेकिन ये नोट्स आपको कब मिलेंगे? आज इवनिंग में मिलेंगे, चार और पाँच के बीच में, यानी कि इस समय आप हमें पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि सुबह मॉर्निंग में जो हमारा शेड्यूल है वो काफ़ी बिजी होता है, तो ये सुबह आप नहीं ले सकते, मॉर्निंग में आपको मिल जाएंगे। जिस भाई को चाहिए वो हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकता है। और केवल इतना कह सकता हूँ, सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, एक भी मतलब कि नॉर्मल क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, सारे अच्छे क्वेश्चन हैं। तो बात करते हैं इस वीडियो में कौन-कौन से जो आपके क्वेश्चन है वो चेंज हो गए हैं। यानी कि यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हरियाणा का मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? संजीव कुमार कौशल को बनाया गया है। और इनको कौन-कौन सी जिम्मेदारी दी गई है वो भी देख लेते हैं। साथ के साथ सामान्य प्रशासन है, कार्मिक प्रशिक्षण है, संसदीय कार्य मंत्रालय जो भी है, यानी कि इनको जिम्मेदारी दी गई है भाई, ठीक है ना। संसदीय कार्य जो होते हैं वो तो आपके कंवरपाल गुर्जर के पास में है वैसे, बाकी इन्हें जिम्मेदारी दी गई है। और इनके साथ में सतर्कता प्रकाशन सुधार एवं प्रभारी योजना के मुख्य सचिव बनाए गए हैं, ठीक है। कृष्ण पाल गुर्जर से इनका कोई साथ नहीं है, बाकी ये इनको अलग से डिपार्टमेंट दिए गए हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। संजीव कुमार कौशल कौन से नंबर के मुख्य सचिव बने हैं? तो पैंतीसवें नंबर के बने हैं। और इससे पहले कौन थे? विजय वर्धन सिंह थे चौंतीसवें नंबर के। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ से रिपीट हो सकता है, इनके स्थान पर इन्हें नियुक्त किया गया भाई, ठीक है। तो ध्यान रखना। हरियाणा सरकार ने अतिरिक्त मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया? पी के दास को किया, और इसे वित्तायुक्त और राजस्व और आपदा प्रबंधन की जिम्मेदारी भी दी गई है। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं जो हम आपको बता रहे हैं कौन-कौन से डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी दी गई है। तो ये सब कुछ इस वीडियो में है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।